हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको प्राइवेट आए ये 2009 की कोरियन मिस्ट्री थ्रिदर मुवी एक्स्पेन करने वाला हूँ जिस तरीके से शार्लोक होम्स में शार्लोक होम्स और डॉक्टर वाटसन इन दोनों के रिलेशन्शिप दिखाई गई है उसी तरह के से इस मुवी के क्यारेक्टर में भी इन्होंने डेवलप करने कोशिश की है और अच्छे परसंटेज में ये सफल भी हो जाते है ये मुवी अलग-अलग टन्स से भरी हुई है तो चली इसे एक्स्पेन करना स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें दिखता ही कि एक आतμी जंगल से चल रहा है उसके साथ एक डेट बॉड़ी है इसे ओ लेकर जा रहा होता है इसके बाद जिन हो जो हमारा में गैरेक्टर है ये हम देखते है जिन हो एक प्राइवेट डिरेक्टर होता है एक wife cheat कर रही थी तो जिन्हों ने उस husband को वो जहाँ cheat कर रही थी वहाँ पर लाकर छोड़ा था जब cheating करती हुए wife को उसने पकड़ लिया तो इसकी photo जिन्हों ने ली ली ये photo जाकर जिन्हों अब newspaper वाले को देखर आता है newspaper वाले affairs की stories के लिए इसे पैसे देते है ये यही काम करते है जिन्हों का एक ड्रीम होता है कि वाए America जा सके इसलिए पैसे शेव करने के लिए यह सब वो काम करते है newspaper एडिर इसे पैसी देता है और पुछता है कि तुम क्यूव बहाँ जाना चाते हो कि वाँ में बहुत सारे पैसे कमना चाता हो ये जोग कर देता है कि वहाँ बहुत सारी वाइब्स चीट करती होंगी अब जिन हो सिटी में आता है इसे एक्चुल में डिरेक्टिव वर्क भी करना होता है इसलिए अपने पैम्पलेट्स सिटी में लगा देता है इसके बाद नेक सिन में हमें दिखाया जाता है जापान में लोग ऐसा नहीं करते थे इसके बाद हमें एक क्राइम सिन दिखता है जहाँ बहुत सारा बलड पड़ा होता है यहाँ पर यंग नाम के पुलिस ओफिसर को बुलाया जाता है यंग एक क्राइम सिन दिखता है तो वहाँ बहुत सारा बलड होता है जल्दी से उसके नीचे काम करने वालों को ये पौशने के लिए बोलता है ये कहता है कि ये master के sun का room था किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए master आकर ये देखता है और इसे बहुती सदमा लगता है master का बेटा ही गायब हो गया है तो बहुती इचीड गया आता है वो जल्दी से जल्दी यंग को ढूणने के लिए बोलता है यंग भी कहता है कि अगर आपका बेटा नहीं होता तो मुझे जॉब कभी भी नहीं लगती यह मास्टर कहते है कि अगर तुमने सही से मेरे बेटे को ढूण दिया तो तुम्हारा नाम हम हिस्ट्री में अमर कर देंगे अब नेकसिन में यंग सस्पेक्ट्स की लिस्ट निकालता है वो अपने कलिक के साथ ये लिस्ट देखता है और उनके नाम से ही लॉजिक बनाने की कोशिश करता है एक के नाम में टाइगर होता है तो इस नहीं ये काम किया होगा इसलिए उसको ही वो suspect बना देते है Master को बहुत ही बुरा लग रहा होता है उपने friend से कहता है कि अभी अभी तो मेरा बेटा बढ़कर आया था उसका कोन anime हो सकता है दिन वो पूरे empire को rule कर सकता है यहाँ पर हम देखते हैं कि जाइंग मुझूद है साफसपय का काम वो यहाँ करता है और काम करते करते ही वो Master के Sun की फोटो देखता है इसे शौक लगता है और वो बहुत ही डर जाता है रात में सड़क से जब यह जा रहा होता है तो लोग बात करे होते हैं कि Master के Sun को अगर कुछ हो गया तो यह बहुत ही बुरा होगा जिसने यह किया होगा उसे बहुत ही तटपाया जाएगा Master ने उसके Sun को ढूण कर जो देगा इसके लिए बहुत सारा इनाम रखा होगा होता है सुभा हम देखते हैं कि Jack जिन हो के पास आता है उसे आकर कहते हैं कि मुझे एक आदमी को ढूणना है जब यह पैसे वगरा डिसकस कर लेते हैं तब Jack उसे कहते हैं कि वो एक Murderer है Murderer का नाम सुनकर जिन हो पीछे हट जाता है वो पुलिस के कामा में ज़्यादा इंटरफेर ने करना जाता उसके लाइफ को भी खत्रा हो सकता है तो इसके लिए वो केस लेने वाला नहीं Jack कहते हैं कि प्लीज एक बार मेरी बात तो सुन लो Jack को उसने बाहर निकाल दिया होता है Jack उसे पाच वोन देता है केता है कि मेरी सिर्फ बात सुनने के लिए है Jack फिर जिन्हो को एक जगा पर लेकर आता है Jack उसे एक डेड बाडी दिखाता है यह मास्टर के बेटी यह डेड बाडी होती है जिन्हो जब इदेखता है तो डर जाता है कहता है कि अब मुझे यहाँ से जाना पड़ेगा मैंने यह कभी देखा ही नहीं इसा आप मैं प्रिटेंड करूँगा मुझे पता है कि मैं किसी को भी नहीं बताऊंगा पर यह केस जिन्हों को नहीं लेना होता जैंग जिन्हों को कहता है कि मुझे body मिली थी मैंने नहीं किया है और इस काम के लिए उसे 500 won देना चाता है जिन्हों को अमेरिका जाने के लिए जो ticket लगने वाला है इसकी price ही 500 won है 500 won सुनकर जिन्हों रूख जाता है जिन्हों कहता है कि तुम्हारे पास body है तुम जाकर directly देखकर आ सकते हो जैंग कहता है कि मैंने इसके liver वेगरा सब कुछ निकाल लिया है हमने देखा था कि doctor ने जैंग को कहा था कि real humans पर इसे practice करने चाहिए तो यही जैंग कर रहा था और इसे वचे से उसने liver वेगरा सब कुछ body से निकाल लिया था हमने मूवी के फास में देखा है कि एक आत्मे जंगल से body लेकर जा रहा था यह जैंग ही था गुमते फिर ते इसने एक body देखी और इस पर experiment करना चाहिए ऐसा उसे लगा इसलिए body यह घर पर लेकर आया अब जिन हो पैसो के लिए एक case लेने के लिए ready हो जाता है जैंग फिर उसे जहाँ पर body मिली थी वहाँ लेकर आता है यह जगा forest में होती है और body वहाँ पड़ी हुई थी जिन हो आसपास देखता है तो kart के निशानों से दिखते है जिन हो को लगता है कि अगर इस kart को उसने पहचान लिया तो killer के पास हो पहुच जाएगा पर जैंग ने ही एक kart लाया था जैंग को फिर से मजाग करकर पूछता है क्या तुम शोर हो कि तुमने नहीं किया इसके बाद हम देखते हैं कि दोनों मार्केट में आ जाते हैं जाएंग जिन्हों को कहता है क्या तुम्हें अजीब नहीं लगता कि फॉरेस्ट के मिडल में जहां किसी को भी बॉड़ी मिल जाए यहां बॉड़ी रखी गई थी मर्डर ने कुछ भी एफ़र्ट नहीं लिये थे जिन्हों कहता है कि इसके पीछे दो रिजन हो सकते है पहला यह बहुत इडियेट है और दूसरा कि वो च्छाता था कि यह बॉड़ी किसी ना किसी को तुमिल जाए जिन्हों जाएंग से कहता है कि मुझे लगता है कि मेरा पीछा कोई कर रहा है इस आदमी को स्पोर्ट करता है और इसके पीछे-पीछे भागने लग जाता है जिन्हों एक जगा पर ठकरा जाता है और यह आदमी आगे चला जाता है जैंक को लगता है यही killer हो सकता है इसके बाद हम देते हैं कि जिन्हों एक लड़की के पास आता है इस लड़की का नाम होता है सुन यह हमारे और एक main character है एक factory जीसी जगा पर काम करती है पर वहाँ वो बहुत सारे experiment करती है actual में इसे scientist बनना आता है इसलिए हमेशा experiment करती रहती है जिन्हों को उसने एक दुर्बिन दी थी पर अब वो तूट चुकी है इसलिए जिन्हों उसके पास आता है इसके बाद यह बात करते करते चलने लग जाते है जिन्हों कहता है मेरे पास एक बहुत अच्छी case आई है अगर उसने स्वाल कर दी तो उसे अमेरिका जाने के लिए पैसे मिल जाएंगे सुन को भी यह सुनकर अच्छा लगता है कि तुम भी बहुत स्मार्ट हो अगर तुम भी अमेरिका गई तो वहाँ बहुत साही चीज़े तुम सिख सकती हो तो पुछती है क्या तुम मुझे पूछ रहे हो कि मैं तुमारे साथ हूँ जिन्हों कहता है कि नहीं मैं ऐसा नहीं बोल रहा सुन के दिये मैं सब एक्स्प्रिमेंट्स वगरा कर दी हूँ यह करकर मैं अल्रेडी बहुत सारी रिस्क ले रही हूँ सुन टेलिस्कोप और इस तरह की अलग अलग चीज़े बना दिये 1900 का जो वक्त था इतना प्रोग्रेसिव नहीं था औरते ये सब कर सके एक सिप्टेड नहीं था इसलिए सुन के दिये कि मैं करकर अल्रेडी रिस्क ले रही हूँ इसके बाद हम देखते हैं कि जिन्हों मास्टर के घर में आ जाता है जहाँ पर मास्टर के सन को उठवाय गया था तो एज़ पुलिस ओफिसर वो ढोंग करकर वहां आ जाता है पुरे मर्डर सिन को देखता है यहाँ पर उसे ड्रग्स मिलते है यह सब चान बिन कह रहाता है तभी एक पुलिस ओफिसर उसे ढोंड लेता है इसके बाद उसे यंग के पास ले कर जाया जाता है यंग उसे मारता है और कहता है कि अब यह केस खतम हो चुका है इसने जो रियल किलर है उसे पकड़ लिया है यंग ने किसी को भी उठा लिया है और उसे वो confession लेने के लिए जबर्दस्ति कर रहा है जिन्हों कहता है कि अगर ये killer है तो उसने body कहा रखी है यंग ने सिर्फ suspect के नाम से उसे पकड़ लिया था ये logic जब जिन्हों सुनता है तो इस पर वो हसने लग जाता है जिन्हों को फिर छोड़ दिया जाता है वो directly जैंग के पास आता है जिन्हों ने murder scene से जो drugs लाए थे वो जैंग को दे देता है क्योंकि उसे पता नहीं है कि ये drugs है जैंग अब इसका study करने लग जाता है और उसे पता चल जाता है ये drugs है जहाँ पर ये drugs sell किया जाते है वहाँ फिर जिन्हों और जैंग पहुच जाते है यहाँ अंदर सब नशेडी पड़े हुए होते है यही से ही master के सन्य ड्रग्स लियोंगे तो इसकी inquiry वो करने लग जाते है थोड़ी दिर में इस जगह का boss आ जाता है और वो जैंग को पहचान लेता है उसे पता है कि डॉक्टर के नीचे काम करता है और ये कभी भी drugs नहीं करता अवे गुंडा सब आर्मियों को लेकर उसे मारने लग जाता है जैंग और जिन्हो भी रेजिस्ट करते है और बहुत सारे लोग को मारते है boss को पकड लेते है और उसे उलडा लटका देते है उसे पूछते है कि तुमने लास्ट पर कब मास्टर के सन को देखा था पहले भोल नहीं रहा था पर उसे बहुत डराते हैं तो बोलने लग जाता है यह कहता है कि लास्ट टाइम मैंने जब उसे देखा था कि वो ड्रक्स लेने के लिए आया था उस दिन उसके घर के डारेक्शन में वो नहीं गया डौंगी निनम नाम की एक जगा थी यहाँ पर वो गया था जब जिन हो और जैंग यहाँ पहुँज आते हैं तो उन्हें पदा चल जाता है कि यहाँ पर एक सरकस थी यह सरकस अब ज़रा आगे चली कही है निकसिन में हम देखते हैं कि रात में कमिशनर के घर पर एक आदमी आता है इस आदमी को कमिशनर जानते हैं तो अंदर आने देते हैं पर यह आदमी कमिशनर का खोन कर देता है फिर से जंगल में जहां जायंग को मास्टर के सन की बॉड़ी मिली थी उसी जगा पर पुलिस को मिल जाती है अब कमिशनर की डेट बॉड़ी मिल चुकी है तो मास्टर और भी चिट गए होते है मास्टर यंग को धमकी देते हैं कि अगर उसने उसके सन को नहीं जल्दी से डोन कर दिया तो उसे वो फायर कर देंगे के बाद हम देखते हैं कि यंग एक आदमी के पास आये हुआ है इसका नाम होता है इकवांग यंग इकवांग से बुछता है कि मैंने तुमें ही इन दोनों को इंट्रोडूस कर रहा था यानि कि कमिशनर और मास्टर का बेटा और अब ये दोनों डेड़ है इकवांग पर ये शक ले रहा होता है इकवांग कहता है कि यो दोनों बड़े आदमी थे इनके बहुत सारे एनिमीज हो सकते है हमने मुवी में देखा है जिसको कमिशनर ने मारा था ये ही इकवां है अब पुलिस को कमिशनर की बोड़ी मिल चुकी है तो उसकी आटपसी करने के लिए डॉक्टर को बुलवया जाता है पर डॉक्टर जैंग को ही लेकर आता है जब जाएंगी आटपसी कर रहा होता है तो कमिशनर के मुँँ में एक कपड़ा होता है जिसको छुपा कर अपने बॉक्ट में रख लेता है यहाँ इस आटपसी में फिगर आउट करता है कि जिस नाइब में दोना तरफ से धार होती है इसे नाइब से मर्डर किया गया था यह रात में जाकर जिन्हों को यह सब बाते बता देता है जिन्हों भी इन्वेस्टिकेशन करी रहा था तो उसे नाइब के बारे में पता चल गया था कमिशनर के मुँ में जो कपड़ा था ये एक नया सुराब उन्हें मिल चुका है तो इसके पीछे अब वो लग जाते है ये कपड़ा आया कहा से है ये पता नहीं कर पाते है सुन इंटेलिजन्ट है तो सुन के पास जिन हो ये कपड़ा लेकर आता है पर थोड़े एक्सप्रिमेंट करती है फर उसे पता चलता है कि इस कपड़े पर फ्लावर बना हुआ था इसे फ्लावर के कपड़े सरकस में ही लोग पहनते है कमिशनर का बेटा मर्डर होने से पहले सरकस में ही गया था तो अब ये दो एविडनन्स इने मिल चुकी है तो सरकस में कुछ ना कुछ तो गरबर है इसे पर्शू करने के लिए वो निकल जाते है जाकर वो सरकस देखने लग जाते है तो वहाँ इकवांग होता है इकवांग डबल एज नाइफ से एक शो दिखाता है जिसमें एक आदमे को बोर्ट से बानता है और उस पर ये चाकू चलाता है इकवांग कहता है कि ओडियंस में से अगर कोई आ जाए तो सरकस में ये गेम खेलती होगे डरेगा तो ये बहुत ही मज़ा आएगा जिन्हो जल्दी से उट जाता है और इसके लिए रेडी हो जाता है इकवांग थोड़ी दर तक आखों में पट्टी बान लेता है उसके बाद चाकू चलाने लग जाता है ये देखकर जिन्हो बहुत डरा हुआ होता है पर सक्सेस्पुल ये गेम कम्लिट हो जाता है जब जिन्हो ने इस गेम के लिए वालेंडेर किया था तो उसी वक्त उसने नाइफ वहां से चुरा ली थी ये नाइफ वो चेक करते और कन्फरम हो जाता है कि इसी नाइफ से मर यह लड़की यहां से भाग रही थी इसे वझे से उसे कहता है कि मैंने रूप किया है तुम्हारे साथ जो चाहे यह वो कर सकता हूँ इस लड़की की एक छोटी बहन भी थी उसे पकड़ कर ले आये हैं इस चोटी लड़की थे इसका प्रिरेड़ आया हूँ यह सुनकर इसे खुशी होती है, यह एस चोटी लड़की को छोड़ देता है, इसके बाद हम देखते हैं कि न्यूस पेपर वालों के यहां जिन हो को पुलाया गया है, सरकस में एक बड़ा इवेंट चल रहा है, जहां गवर्नर, पुलिस ओफिसर, यह सब आने वाले हैं, यह यहां किसी को भी allowed नहीं है, तो जिन हो को खहता है, कि वहां जाकर चुके से तुम कुछ images ले कराओ, यहां क्या चलता है, किसी को भी पता नहीं है, इन्हें हम कुछ expose कर सकते हैं, यह news paper वाला कहता है, कि यह काम dangerous हो सकता है, जिन हो pretend करता है, कि उसे भी dangerous लग रहा है, पर actual मे उसे भी जाना होता है क्योंकि अब वो case की investigation करने के लिए सरकेस के बारे में और भी कुछ जानना जाता है सरकस के यहां जाकर सरकस वालों से वो कहते हैं कि तो वे free की publicity मिल जाएगी इसलिए वो सरकस वाले भी इने photo लेने के लिए help कर देते हैं जिन हो अलग एक टेन में घुषता है और वहाँ नाइपस खोजने लग जाता है यहां उसे killer कोन है इसका कुछ न कुछ तो evidence मिल सकता है पर इसे एक आदमी ढून लेता है और बहार निकाल देता है यह यहां से जा रहाता है पर दोनों छोटे लड़किया इसे रोक लीती है गयती है कि प्लीज हमारा भी photo ले लो जिन हो पहले मना करता है पर यह बहुती sweetly उससे request करती है तो जिन हो भी मान जाता है जिन हो सुन को उसकी case के बारे में सब कुछ चीज़े बताता है तो सुन को सब कुछ मालूम है तो वो भी थोड़ी सी investigation करती है सुन पता करती है कि जो इकवां है यह अलग-अलग behave करता है एक बार वो कुछ करेगा तो दूसरे बार कुछ अलगी चीज़े करता है पुलिस पर याने की यंग पर अप्रेशर बढ़ने लग चुका है तो एक आदमी को जो बहुती गरीब होता है confession करने के लिए मना लेता है यह एक fake body भी रखवा आते है यह आदमी सिर्फ पैसो के लिए admit करता है कि उसने ही master के son को मारा है जब इस murder को देखने के लिए जिन हो और जैंग जाते है तो जैंग कहता है कि मैं तो इसे पहचानता हूँ यह वही आदमी था जिस पर operation हुआ था यह बहुत गरीब है इसी वज़े से इसने confession किया होगा यह वो जिन हो को बताता है जिन हो अब यंग के पास जाता है उससे कहता है कि मुझे मालूम है कि यह real killer नहीं है मैं सब जाक कर यह master को बता सकता हूँ यंग कहता है कि प्लीज ऐसा मत करो यंग बोचता है कि तुम्हें क्या चाहिए जिन हो कहता है कि मुझे सिफ तीन दिन दो तीन दिन मैं सही murderer में ढूण निकालोंगा तब तक इस आदमी को कुछ भी होना नहीं चाहिए अब रात में investigation करने के लिए जिन हो सरगस के आसपास घुम रहा होता है तब इकवांग उसे ढूण लेता है इस पर वो चाक को लगाता है कहता है कि तुम यहां कर क्या रहे थे ये जिन हो को दंकी देता है कि अगर वो आसपास फिर से दिखा तो उसे मार ड़ालेगा जिन हो कहता है कि मुझे मालूम है कि तुम ही murderer हो इकवांग ये सुनकर surprise हो जाता है जैसे उसने कुछ किया ही नहीं है यह सा वो pretend करता है अब इन दोनों में यह fight हो जाती है पर एकवांग का twin brother वहा जाता है यह दोनों मिलकर जिन हो को बांद देते इसके बाद यह सरकस का show करते है एकवांग का जुड़वा ब्रदर अब जिन हो से मिलने कि लिए आता है जिन्हों कहता है कि तुमने ही murder किये है ये जुड़ा brother कहता है कि तुम police नहीं हो हम दोनों को अकेला छोड़ दो जिन्हों अभी भी बंदा हुआ है और उसे वक्त सरकस का show चल रहा होता है हमने जो दो लड़किया देखी थी वो सरकस में काम करती है और show करते वक्त उपर से चलांग लगा देती है ये बहुत ही इंजोड हो जाती है जैंग भी जिन्हों को ढूनते ढूनते यहां आही चुका होता है और जिन्हों को छुड़वा लेता है यह आसे जा रहे होते है पर लड़की इंजोर है तो जैंग इसे देखने लग जाता है इकवांग भी इस लड़की के पास आयो होता है उसे बहुत ही बुरा लगता है यह अपने ब्रदर पर घुसा हो जाता है उसे मारने लग जाता है उपने ब्रदर को कहता है कि तुम्हारी वज़े से ये सब हुआ है जिन हो टेंड के अंदर होता है और ये दोनों ब्रदर बाहर जगड रहे होता है जिन हो को आवाज आती है और वो बाहर आता है पर वहाँ उसे एक ब्रदर की डेड़ बॉड़ी मिलती है अब ये डेड़ बॉड़ी किस ब्रदर की है ये किसी को भी पता नहीं है यहाँ पर पुलिस को बुलो आ जाता है यंग इकवां का फ्रेंडी है तो यंग कहता है कि किसे ना किसे तरीके से मैं जल्दी से एक केस निपटा लूँगा कोई भी वरी करने को तुमें जरूरत नहीं है जिन हो के पास यंग आता है और कहता है कि क्या तुमें रियल किलर मिला है जिन हो यंग को कुछ भी नहीं बताता जिन हो को पता है कि जो ब्रदर जिंदा है यही किलर है पर वो बताने नहीं वाला जो चोटी लड़की उपर से गिरी थी इसको जैंग help कर सकता है यह जल्दी से उसे उस्पिटर में लेकर आता है वो डॉक्टर को सरजरी करने के लिए बोलता है पर डॉक्टर मानने रहाता है जैंग डॉक्टर पर बहुत ही जिर जाता है वो कहता है कि क्या तुम सिर्फ पैसु के लिए नहीं कर रहे है डॉक्टर भी जिर जाते है और वहाँ से चले जाते है जाएंग अब खुद ही ओपरेशन कर डालता है रात में जिन हो सुन से मिलने के लिए आता है जिन हो अब ज़रा परिशानी में है सुन यह पहचान जाती है सुन के दिये तुमें जो भी लगता है जो तुमें करना चाहिए यह तुम कर डालो वो कहती है कि जब तुम पुलिस में थे तुम जिस तरह से फियरलेस थे उसी तरीके से फिर से तुम यह काम करो यहाँ इनकी बातचीत से हमें पता चलता है कि एक दूसरे से पहले प्यार करते थे पर अब इनमें ब्रेक अब हो चुका है इसके बाद हम देखते है जिन हो यंग के पास जाता है और इसके साथ मिलकर एक प्लान बनाता है जिन हो फिर सरकस में पोचता है आसपास कही भी इकवांग नहीं होता पर उसका एक आदमी जो उसे बहुत मारता है और इकवांग का पता निकालता है नियूस पेवर वाले ने जिन हो को कहा था कि कमिशनर बहुत सारे बड़े बड़े लोग ये सब इकवांग के पास जाते हैं ये क्यों जाते हैं इसका रिजन अब उसे पता चल जाता है इन सब लोगों का कलब था जिसमें कमिशनर, गवर्नर, मास्टर का बेटा ये सब शामिल थे इकवांग इन सब लोगों को लड़किया सप्लाई करता था ये सब मिलकर इन लड़कियों का शोशन कर दे थे सरकस में काम करने वाली लड़किया हमने देखी है कि वो भागनी कोशिश कर रही थी यही रिजन था कि वो भागना चाहती थी इकवांग के आदमी से जिन हो पता निकाल लेता है इकवांग अब कहा होगा वो इस बार गवर्नर के पास आया हुआ है एकवांग और उसका जो ब्रदर है इनमें से एक लड़किया सप्लाई करदा था दूसरे ब्रदर को जब पता चल गया कि उसका ही ब्रदर लड़किया सप्लाई करदा था ति वो बहुत ही चिड़ गया गुसे में आका रिवेंज लेने के लिए सब को मारने लग गया को मारने से पहले ही इकवांग को रोक लेता है इस दिवार से उसे बहुत सारे ड्रग्स भी सप्लाइग किये जाते थे यही ड्रग्स लेने के लिए मास्टर का बेटा सरकस में आया था लास में जिन हो गोली चलाकर इकवां को मार डालता है केस अब सौल हो चुका है तो जिन हो को इस केस के लिए पैसे मिल जाते है वो अमेरिका जाना चाहता था पर सुन को अमेरिका भेज देता है सुन एक साइंटिस्ट है और वो अमेरिका जाकर अच्छा-च्छा अविश्कार कोरिया में ला सकती है इसलिए वो वहाँ उसे बेज देता है सुन उसे कहे रहे हुती है कि वो भी उसके साथ चल सकता है पर जिन हो कहता है कि मैं अब उन दोनों लड़कियों का ख्याल रखने वाला हूँ मुवे के लास में हम देखते है जिन हो और जाएंग के पास कुछ आदमी आते हैं इन दोनों को एक बड़े से आदमी के पास लेकर आते हैं यह आदमी उनसे कहता है, कि मेरा एक लेटर गुम हो गया है, यह नेधर लाइड में हैं, जिन हो और जाइग एक अच्छी टीम बना थे, तो इन दोनों को यह लेटर ढ़णने का काम हो दे देता है, जब यह आदमी चला जाता है तो जिन्हों को पता लग जाता है कि यह आदमी और कोई नहीं था तो यह हमारे king ही थे जिन्हों और जाएंग दोनों बहुत ही खोश हो जाते हैं क्योंकि इन्हें बहुत सारे बैसे भी मिलने वाले हैं अब यह दोनों as a team ही case solve करने के लिए लग जाते है यही movie end हो जाती है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी इस तरह की movies लेकर आतर रहता हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और bell notification icon दबाना में म मत भूले हैं हम इसे मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तबते के लिए thank you और अब आपने आपका ख्याल रखिये